दोस्तों नमस्कार, Kumar Group यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी के अंतर्गत सेशन 2024 से 28 के लिए फॉर्म को अप्लाई किए थे। मेरिट लिस्ट में आपका नेम आया है, आपका सिलेक्शन S.U College, Hilsa में हुआ है, तो आपको Online Admission को फिलअप करना होगा। ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म फिलअप करने के लिए आपको क्या करना होगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए गए हैं। लिंक को जैसा ही आप ओपन करते हैं वैसा ही कुछ इस तरीके के इंटरफेस देखने को मिलते हैं। यहाँ पे तमाम जानकारियाँ मिल जाएंगे। सेशन चौबीस अट्ठाईस सेमेस्टर वन एडमिशन दो हज़ार चौबीस फर्स्ट मेरिट लिस्ट में एडमिशन की तिथि है छः से लेकर के तेरह के बीच में, और सेकेंड मेरिट लिस्ट जब भी प्रकाशित किए जाएंगे नीचे में यहाँ पे डेट अनाउंसमेंट कर दिए जाएंगे। वैसे इसको लेकर के date first second third merit list की इन्फॉर्मेशन मैं पहले ही दे चुका हूँ, आप जा कर के चेक कर सकते हैं नोटिफिकेशन। यहाँ पे एडमिशन के बारे में बात करूँ, पेमेंट कितना लगेगा तो अट्ठाईस सौ पचास रुपये तक जाएगा, यानी कि बाईस सौ से लेकर के अट्ठाईस सौ के बीच में, ठीक है। वो क्यों? क्योंकि बाईस सौ रुपया आपका एडमिशन शुल्क है। कुछ लोगों का प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन जो होता है उन तमाम चीज़ों को लेकर के छः सौ रुपया लिए जाते हैं, ठीक है, प्रैक्टिकल वाले सब्जेक्ट के, तो यानी अट्ठाईस सौ पचास रुपये तक आपका पेमेंट जा सकता है। एस सी एस टी होंगे और गर्ल्स पेमेंट गर्ल्स स्टूडेंट होंगे तो आपका अमाउंट थोड़ा सा कम लगेगा। यहाँ पे तमाम जानकारी मेंशन किए गए हैं, आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे यहाँ पे मेंशन किए गए हैं, आप लोग एक बार देख लीजिएगा। एडमिशन ऑनलाइन फॉर्म को फिलअप कीजिएगा, आपका रसीद डाउनलोड कर लेना है और चौबीस घंटे के अंदर कॉलेज में जाकर के जमा कर देना, नहीं तो आपको दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं ऑनलाइन एडमिशन के बारे में मेंशन किया गया, बगल में रजिस्टर बटन दिया गया, रजिस्टर बटन पे आपको क्लिक करना है। तो वैसे ही कुछ इस तरीके के इंटरफेस आ जाएंगे। आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले आप अपना नेम को भर लीजिएगा, उसके बाद यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर भर लीजिएगा, ईमेल आईडी भर लीजिएगा, पासवर्ड अपने मनपसंद का यहाँ पे डाल दीजिएगा। जो पासवर्ड यहाँ पे डालें वही पासवर्ड यहाँ पे आपको दोबारा से डाल देना है। सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है, आपका आईडी आपका पासवर्ड जनरेट हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, सेम इसी लिंक पर आना है, यहाँ पे लॉगिन वाला बटन दिया गया, लॉगिन बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही लॉगिन बटन पे आप क्लिक करते हैं वैसा ही आपको कुछ इस तरीके के इंटरफेस देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको क्या करना है, आप अपना ईमेल आईडी जो अभी कुछ देर पहले दिए थे उसे भर लीजिएगा। पासवर्ड में आपको क्या भरना है, जो अभी फ़िलहाल में बनाए थे वही पासवर्ड यहाँ पे भर लेना है। कुछ स्टूडेंट अपना पासवर्ड भूल जाते हैं, वैसे स्थिति में उन्हें क्या करना है, इसी इसी पेज पे आना और यहाँ पे देख सकते हैं फॉरगेट मेंशन किया गया, forget password click here button दिया गया, क्लिक here button पे आपको क्लिक करना है। तो कुछ इस तरीके के इंटरफेस आते हैं। यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर जो रजिस्टर्ड किए थे वो नंबर डालिएगा, सबमिट बटन पे क्लिक करिएगा, ऊपर में आपका ईमेल आईडी एंड पासवर्ड यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे।
दोस्तों मुझे क्या करना, हम अपना आईडी और पासवर्ड डाल करके लॉगिन कर लेते हैं। जैसे हम लॉगिन करेंगे वैसे ही एक नया इंटरफेस मुझे देखने को मिलेंगे। चलिए हम दिखाते हैं। दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन में आना है। बेसिक इन्फॉर्मेशन में जैसे आप क्लिक करेंगे इस तरीके का पेज आपको देखने को मिल जाएंगे, ओपन हो जाएंगे। यहाँ पे जेंडर, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे आपका कैटेगरी, यहाँ पे कास्ट नेम, आपका कौन सा कास्ट है, कुर्मी, कुशवाहा, यादव जो भी होंगे, पासवान जो भी होंगे, वो रविदास जो भी कुछ होंगे, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे दर्ज कर दीजिएगा जो भी आपका है। और यहाँ पे कैटेगरी में, अदर कैटेगरी, स्पेशल कैटेगरी में जो भी चीज़ें हैं वो डालने का, यहाँ पे रूरल है या फिर अर्बन है वो अपने अकॉर्डिंग डाल दीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे ऐसे करिएगा तो देख सकते हैं आ जाता है ऑटोमेटिक, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कैटेगरी में आपको देख लेना, इसमें से जो भी विकल्प आते हैं, जो भी कोटा है इसमें नन आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है। यदि आप लोग इन तमाम कोटा में से आते हैं तो आप लोग सिलेक्शन कीजिएगा। वैसे अधिकांशतः निन्यानवे परसेंट नन ही यहाँ पे आएंगे। राष्ट्रीयता यहाँ पे इंडियन है तो इंडियन रहने दीजिएगा। मैरिड अनमैरिड का यहाँ पे सेक्शन आ रहा है तो यहाँ पे आप लोग अपने अकॉर्डिंग दर्ज कर लीजिएगा। आपका ब्लड ग्रुप यहाँ पे देखने को मिलते हैं, अपने अकॉर्डिंग ब्लड ग्रुप को सिलेक्शन कीजिएगा। फिर और यहाँ से आप लोग को सिलेक्शन कर लेना, जो भी चीज़ें यहाँ पे यस नो आप अपने अकॉर्डिंग कर, कर लेना। नीचे यहाँ पे आना है तो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन एंड अदर जो भी होंगे आप लोग अपने अकॉर्डिंग दर्ज कर लीजिएगा। जो भी चीज़ें मैं बता रहा हूँ सब कुछ लाइव आपको दिखा पा रहा हूँ। तो यहाँ पे इन तमाम चीज़ों को भर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे तमाम जानकारियाँ आपको फादर्स नेम, मदर्स नेम जो भी रहेंगे वो यहाँ पे मेंशन रहेंगे। यहाँ पे आप लोग अपने अकॉर्डिंग दर्ज करना, उसके बाद यहाँ पे सबमिट करना, उसके बाद नेक्स्ट बटन पे आपको क्लिक करना, या फिर उसके बाद यहाँ पे भी आप लोग क्लिक कर सकते हैं, लेकिन बेहतर है कि आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना, सेव करना, नेक्स्ट बटन पे आपको क्लिक करके आगे बढ़ना और आगे की प्रोसेस को कंप्लीट करना है, ठीक है। तो चलिए हम इन तमाम चीज़ों को भरते हैं और आगे बढ़ते हैं। दोस्तों उसके बाद मुझे क्या करना होता है, यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन हो गया, सेव एंड नेक्स्ट कीजिएगा। तो यहाँ पे फ़ोटो एंड सिग्नेचर को अपलोड करना रहता है। फ़ोटो को अपलोड करने के लिए चूज फाइल पर क्लिक करके आप अपना फ़ोटो को सिलेक्ट कर लीजिएगा। मैं अपना फ़ोटो को सिलेक्ट कर चुका हूँ और यहाँ पे सबमिट कर दीजिएगा। तो यहाँ पे फ़ोटो ऑटोमेटिक यहाँ पे दिख जाएगा, किसी की डिटेल्स इस वजह से हाइड है। और यहाँ पे उसी तरीके से आपको सिग्नेचर को चूज फाइल पे क्लिक करना है, जहाँ भी आपका सिग्नेचर है वहाँ से सिग्नेचर को उठाना है, सबमिट कर देना, यहाँ पे सिग्नेचर दिख जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं Online Admission वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। चलिए हम क्लिक करते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं B A B S C B com semester one है, इस पर मैं क्लिक कर लूँगा। चलिए क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग अपना एप्लीकेशन नंबर डाल दीजिएगा। एप्लीकेशन नंबर में क्या डालना है, जो आपका पाटलिपुत्रा पे जो एप्लीकेशन नंबर है वो ट्वेंटी फोर जी वाला, वही आपको यहाँ पे डाल देना। उसके बाद सबमिट बटन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद जो भी डॉक्यूमेंट्स को अपडेट करना रहेगा वो आप लोग अपने अकॉर्डिंग अपडेट कर लीजिएगा।
उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपडेट बटन पे आपको क्लिक करना, अपडेट बटन पे क्लिक कीजिएगा, एक बार प्रीव्यू देख लीजिएगा कि सब कुछ सही है, सब कुछ सही रहेगा, आगे बढ़ते आपको चले जाना है। दोस्तों पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आना है, यहाँ पे तमाम जानकारी आपको देखने को मिलेंगे। थोड़ा सा और नीचे आइएगा तो और भी कुछ रहेगा, उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट कर लेना है। देख सकते हैं यहाँ पे तमाम जानकारियाँ मेंशन किया गया। यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट वाला ऑप्शन है, तो यहाँ पे क्लिक कर लेना है, आपको यहाँ पे सेव कर लेना, उसके बाद नेक्स्ट कर लेना है। दोस्तों ऑफर लेटर में आपको एक नंबर मिलेगा, उस नंबर को आपको यहाँ पे भर लेना है। ऑफर लेटर के नीचे में एक नंबर रहता है, ठीक है, वो नंबर को यहाँ पे दर्ज कर लेना है। दर्ज करने के बाद यहाँ पे तमाम जानकारी आप लोग अपने अकॉर्डिंग भरिएगा। उसके बाद यहाँ पे जो भी आपको डॉक्यूमेंट्स को, फाइल को अपलोड करने के लिए कहा जा रहा है, उस फाइल को आपको अपलोड कर लेना है। फाइल को अपलोड करने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले यहाँ पे बोला जा रहा है पीपीयू का ऑफर लेटर, तो ऑफर लेटर को यहाँ पे अपलोड कर लेना है। इस यहाँ पे देख सकते हैं के बी सौ मेंशन कर दिया गया। ट्वेल्थ का यहाँ पे मार्कशीट सौ के बी में यहाँ पे अपलोड कर लेना है। उसके बाद माइग्रेशन सर्टिफिकेट सौ के बी में अपलोड कर लेना और यहाँ पे देख सकते हैं एस एल सी यहाँ पे सौ के बी में आपको अपलोड कर लेना। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट कर लेना है। दोस्तों आप लोग यदि मार्कशीट वगैरह, सी एल सी वगैरह ये सब चीज़ें अपलोड कर चुके हैं, सेव एंड नेक्स्ट किए, आपको ए ए वाला पेज आपको देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पे सब्जेक्ट का सिलेक्शन करना है, तो यहाँ पे आपको फिजिक्स एम जे सी है, एम आई सी में आपको खुद से सेलेक्ट करना है आपको क्या लेना है। तो मैं यहाँ पे केमिस्ट्री का चयन करता हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग चयन कीजिएगा। एम डी सी के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे कॉलेज ही सेलेक्ट करके दे दिया है, तो आपको इसको ही सेलेक्ट कर लेना। ए ई सी इंग्लिश ही रहता है और ए, देख सकते हैं A C C everyday life and B S C arts and being, ठीक है। यहाँ तक आप लोगों को मतलब दो ही सब्जेक्ट आपको सेलेक्ट करना रहता है, एम आई सी और एम डी सी, ठीक है। और एम डी सी में भी मैं बोल सकता हूँ ये सिलेक्टेड ही है पहले से, हो सकता है कुछ स्टूडेंटों को दो दो ऑप्शन दे या अधिकांशतः का एक ही ऑप्शन दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे एम आई सी में आपको अपने अकॉर्डिंग ध्यान में रख करके ही फॉर्म को फिलअप करना। तो मैं यहाँ पे केमिस्ट्री कर देता हूँ, सेव करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट करेंगे। दोस्तों आगे मैंने सेव एंड नेक्स्ट जैसे मैंने किया वैसे ही पेमेंट का ऑप्शन आ गया। यहाँ पे हमें देख सकते हैं साढ़े नौ सौ रुपया लग रहा है। हो सकता है पेमेंट मैं करूँ तो वो पेमेंट थोड़ा सा और भी आगे बढ़ जाता है, क्योंकि जीएसटी वगैरह कट के थोड़ा सा बढ़ जाता है। तो देखने वाली बात है कि कितना आगे बढ़ता है। तो चलिए हम यहाँ पे मेक पेमेंट वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। दोस्तों यहाँ पे इन तमाम ऑप्शनों यहाँ पे आ चुके हैं और यहाँ पे यदि मैं इंटरनेट बैंकिंग का मैं प्रयोग करूँ और यहाँ से मैं सिलेक्शन थोड़ा सा कर लेता हूँ, कोई बैंक को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है।
तो यहाँ पे मेरे को पता चलेगा कि कितना मेरे को पेमेंट लग रहा है। तो यहाँ पे नौ सौ संतानवे रुपया पचास पैसा मुझे लग रहा है, यानी कि पच्चीस रुपया प्रोसेसिंग एंड चार रुपया पचास पैसा जीएसटी, ठीक है। कार्ड के माध्यम से करेंगे तो कितना लगेगा वो भी मैं देख लेता हूँ, एंड यूपीआई के माध्यम से कितना लगेगा वो भी देख लेता हूँ। तो यूपीआई पे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं नौ सौ यहाँ पे सड़सठ रुपया यहाँ पे लग रहा है, ठीक है, अमाउंट आप लोगों को, जो कि मैं यहाँ पे दिखा पा रहा हूँ। कार्ड के माध्यम से यहाँ पे मैं करूँगा तो यहाँ पे देख लेते हैं कितना लगता है, सब कुछ आपको दिखा रहा हूँ लाइव। दोस्तों यदि मैं कार्ड के माध्यम से करता हूँ तो ये आप देख सकते हैं नौ सौ चौहत्तर रुपये यहाँ पे मुझे यहाँ पे पेमेंट लग रहा है। यहाँ पे बाईस रुपया और एक रुपया नवासी पैसे यानी नब्बे पैसे के आसपास, यानी कि जीएसटी वगैरह लग जा रहे हैं, ठीक है। और डेबिट कार्ड से भी मैं ट्राई कर लेता हूँ। तो दोस्तों S.U College,Hilsa का फॉर्म भरने का जो प्रोसेस था मैंने ए टू जेड मैंने आपको दिखाया किस तरीके से आपको कंप्लीट करना। हालांकि वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गया, लेकिन ए टू जेड जानकारी मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको मैंने प्रोवाइड करने का प्रयास किया हूँ। यदि आप हमसे फॉर्म को फिलअप करवाना चाहते हैं तो आप हमसे भी संपर्क कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के माध्यम से व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लें, वहाँ से कंसल्ट हमसे आप कर सकते हैं। कहाँ से करना तो यहाँ पे देख सकते हैं, टेलीग्राम भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं अपडेट पाने के लिए। व्हाट्सअप यहाँ है तो व्हाट्सअप पे जा कर के ज्वाइन कर सकते हैं और कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में जो भी जानकारी थी हमने आपको शेयर किया, मुझे उम्मीद है मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आएगा। धन्यवाद।